ये जो आपको नज़र आ रहा है, इसे आप दूध से बनाया हुआ पनीर बिल्कुल ना समझें। इसको बनाया गया है लौकी से। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी सा ये पनीर बन के तैयार होने वाला है, जिसे कोई पहचानेगा भी नहीं कि ये दूध वाला पनीर है कि लौकी वाला पनीर है। तो किलो भर लौकी ख़त्म करना है अगर, तो ये वाला पनीर ज़रूर बना लें। तो इसके लिए हमने एक किलो लौकी ली है। हाँ रुके रुके, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें। उसके बाद एक लौकी लेना है, उसको कद्दूकस करके उसमें थोड़ा सा नमक डाल लें। नमक डालने के बाद ये होगा कि उसमें पानी निकल जाएगा। पानी निकलने से ये होगा कि हमको जूस मिल जाएगा। इस जूस को आप चाहें तो पी भी सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होता है पेट के लिए। और जो हमने ग्रेट की हुई लौकी है उसको पीस लेना है। तो वो हमने जो इसका पेस्ट बना लिया वो अलग हो गया, जूस अलग हो गया। और ये जो जूस था ना बहुत ही हेल्दी है, ज़रूर पी लेना, फेंकना बिल्कुल मत। अब ये देखें, ये हमारी लौकी का पेस्ट है। इसमें हमको चावल का आटा डालना है। एक कप चावल का आटा डाल लें क्योंकि एक किलो लौकी थी। और अगर चावल का आटा नहीं है तो आप मैदा भी डाल सकते हैं। उसके बाद इसको अच्छे से मिला लेना है दोनों चीज़ों को, क्योंकि लौकी में बहुत पानी होता है तो बाइंडिंग के लिए कुछ तो डालना ही होगा। उसके बाद मैंने इसमें इनो डाला है, फटाफट से इनो डालें और फटाफट से इसको मिला दें। और जैसे ही ये एक्टिवेट होगा उससे पहले मैंने प्रिपरेशन की है, अपना स्टीमर तैयार कर लिया है मैंने। तो आप भी अपना स्टीमर पहले ही से ही गर्म कर लें। तो एकदम देसी वाला स्टीमर है मेरे पास, बड़ी सी कढ़ाई में पानी डाल के मैंने ढाँक के इसको पकने चढ़ा दिया है। और ये रही मेरी स्टीमर की प्लेट, जो घर में सादी प्लेट होती है उसमें ही मैंने इसको डाल लिया है। आप इसको चाहें तो गोल बना लें, चाहे तो इसको चौकोर कर लें। मैंने चौकोर शेप में बनाया है, असल में मैं आपको इसको गोल करके दिखा रही हूँ। उसके बाद मैंने इसको चौकोर कर लिया था। ये देखें, ये मेरा देसी वाला जुगाड़ू वाला स्टीमर है। इसमें इसको रख लेना है, आपको ढाँक देना है और 10 से 15 मिनट लगेगा, 20 मिनट भी लग सकता है क्योंकि लौकी में बहुत पानी रहता है। तो आराम से इसको पकने दें। उसके बाद पनीर जैसे शेप्स काट लें, तभी तो आप बोलोगे ना घर में कि ये पनीर है, वो पनीर जैसा दिखना चाहिए, इसीलिए इसको पनीर जैसे शेप में ही काटना है। ये देखें, इस तरीके से स्क्वायर शेप काटा और ये बिल्कुल पनीर की तरह बाउंसी है, पनीर की तरह टेक्सचर है इसका, वाइट है दिखने में, खाने में भी बहुत टेस्टी है, हेल्दी है। ये देखें कितना बढ़िया लग रहा है। पसंद आया ना तो लाइक तो कर दें भाई, लाइक ज़रूर करें। उसके बाद अब हम इसको फ्राई कर रहे हैं। फ्राई करना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको शैलो फ्राई करें, चाहे तो ना करें। मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि ये पनीर की तरह और ज़्यादा दिखने लगता है। अगर फ्राई कर लो तो ऊपर से सुनहरा हो जाता है, फिर तो समझ में नहीं आता कि ये मतलब हमने किसी और चीज़ से बनाया है। ये देखें बिल्कुल पनीर की तरह आ जाता है इसका कलर। तो हंड्रेड परसेंट अगर इसको पनीर की तरह बनाना है तो हल्का सा फ्राई कर लें, नहीं तो आप इसको अगर और हेल्दी रखना चाहते हैं तो फ्राई करना स्किप कर सकते हैं।
तो ये हमारा पनीर, लौकी वाला पनीर बनके तैयार हो गया है। अब हम बनाते हैं इसकी ग्रेवी। तो लौकी में तो ज़ीरा और हरी मिर्च का तड़का लगता ही है, वो लगा दिया हमने। साथ ही हमने एक बड़ी प्याज एकदम स्लाइस की हुई इसमें फ्राई करनी है। फ्राई, गोल्डन फ्राई करने से होता ही है कि कलर बहुत सुंदर आता है और तली हुई प्याज का जो फ्लेवर है वो भी बहुत सुंदर होता है, बहुत टेस्टी होता है। साथ ही अब हमने इसमें प्याज की प्यूरी डाल देनी है, उसको अच्छे से भून लेना है। चाहे तो थोड़ा बहुत गरम मसाला, अदरक, लहसुन ये सब भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अब हमने इसमें टमाटर की प्यूरी डाली है, दो टमाटर बढ़िया पीस लिए हमने, उसके बाद इसमें ऐड कर दिए। अब वही सारे मसाले, नमक, मिर्ची, हल्दी, धनिया, ज़ीरा पाउडर चाहें तो डाल लें, गरम मसाला चाहें तो डाल लें। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके थोड़ा सा पानी डालना है ताकि मसाले हमारे जले ना। उसके बाद अब हमको उसको ढाँक ढाँक के पकाना है, एकदम अच्छी खुशबू आने लगे जब। आराम से आपको 10 मिनट लग सकता है इस काम में, 10 से 15 मिनट आप इसको भूनें। बढ़िया, ये देखिए तेल छोड़ दिया है, ग्रेवी तैयार है। तो अभी ये ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी है, इसमें हम पानी डालेंगे ताकि थोड़ा सा ये पतला हो जाए। तो मैंने एक कप के करीब पानी डाल दिया है, आप जितना चाहें पतला कर सकते हैं इसको। उसके बाद हमने ताज़गी और खुशबू के लिए डाला है हरा धनिया और थोड़ा सा फ्लेवर के लिए कसूरी मेथी डाला है। दोनों चीज़ें का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। साथ ही मैंने डाल दिया है। थोड़ा सा देर इसको पकने देंगे। उसके बाद हमने जो ये lauki ke paneer बनाए हैं शानदार से, इसको इसमें मिला देंगे। अच्छे से मिक्स कर लें, हल्के हाथ से करें, तोड़ना फोड़ना बिल्कुल नहीं है। तो हमको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ऊपर से गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी धनिया और डाल लें। ज़्यादा इसको डालने के बाद पकाना नहीं है, बस तैयार है हमारा सालन बन के। बिल्कुल इसको सर्व करें और ज़रूर कमेंट करके बताएँ कैसा लगा आपको। मैं इसको आपको काट के दिखाती हूँ, एकदम पनीर की तरह लग रहा है ये अंदर से भी और खाने में भी बिल्कुल वैसा ही है।